हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक और न्यूमेरिकल का जो कि वो है आपका magnetic Declination से। और ऑलरेडी हम लोग एक दो न्यूमेरिकल कर चुके हैं magnetic Declination से। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग एक और, अ, न्यूमेरिकल देखते हैं। सबसे पहले न्यूमेरिकल देखने से पहले हम उस फार्मूले को रिकॉल कर लेते हैं जो एक सिंगल फार्मूला है जिसके ऊपर हम लोग magnetic Declination, अ, करते हैं। और magnetic Declination का ये जो फार्मूला है ये भी हम लोग ऑलरेडी डिराइव कर चुके हैं। magnetic, अ, Declination का कॉन्सेप्ट जब हम लोग पढ़ रहे थे वो भी वीडियो आपका प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। तो जो फार्मूला है वो है true bearing is equals to is equals to magnetic bearing minus plus minus declination. तो एक्चुअली प्लस माइनस डिक्लाइनेशन में हम लोग प्लस तब लेते हैं जब डिक्लाइनेशन ईस्ट हो और माइनस तब लेते हैं जब डिक्लाइनेशन वेस्ट हो। तो this is the only formula which we can use in the magnetic declination numericals. Okay, so हम लोग चलते हैं अब सीधे न्यूमेरिकल पर। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक magnetic declination of line, sorry the magnetic bearing of line C D is south thirty degree fifteen minute west. Find its true bearing if the declination is ten degree fifteen minute east. तो इससे पहले के, अ, Numericals में हम लोग देखे थे कि उसमें जो बेयरिंग दिया हुआ रहता था वो होल सर्कल बेयरिंग में था, जबकि ये हम लोग देख के समझ सकते हैं कि किसमें दिया हुआ है, क्वाड्रेंटल बेयरिंग में दिया हुआ है। तो पहले हम इसको क्या करेंगे, क्वाड्रेंटल बेयरिंग को हम लोग किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, होल सर्कल बेयरिंग में कन्वर्ट कर लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पर आपका क्वाड्रेंटल बेयरिंग में साउथ वेस्ट, तो ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया, तो ये कहीं यहाँ पर जो है साउथ वेस्ट में तीस डिग्री पंद्रह मिनट करके एंगल दिया हुआ है। तो इसका अगर होल सर्कल बेयरिंग अगर हम देखना चाहें तो starting from the north and goes toward the line in clockwise direction, तो ये एंगल जो होगा वो होगा क्या, whole circle bearing of line C D. तो होल सर्कल बेयरिंग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका इतना पार्ट जो है वो तीस डिग्री पंद्रह मिनट है और ये पार्ट हम कह सकते हैं यहाँ तक जो है एक सौ अस्सी डिग्री है। तो अगर हम ये पूरा जोड़ दें वन एटी और प्लस थर्टी, तो ये आपका आ जाएगा, अ, whole circle bearing of line C D. तो आप इसको देख सकते हैं यहाँ से भी quadrantal bearing of line C D south thirty degree fifteen minute west था, whole circle bearing of line C D क्या हो जाएगा one eighty degree plus thirty minute fifteen, thirty degree fifteen minute, तो ऐड कीजिएगा तो ये आ जाएगा दो सौ दस डिग्री पंद्रह मिनट। नाउ <clears throat> हमारे पास जो फार्मूला है वो है true bearing is equals to magnetic bearing plus minus declination. यहाँ पे बेयरिंग छूट गया है तो आप ऐड कर लीजिएगा magnetic bearing plus minus declination. और यहाँ पर देखिए डिक्लाइनेशन ईस्ट है तो हम जो फार्मूला है उसमें प्लस का साइन यूज करेंगे। ट्रू बेयरिंग को शॉर्ट में हम लोग टीबी लिख देते हैं, मैग्नेटिक बेयरिंग को शॉर्ट में हम लोग एमबी लिखे हैं और डिक्लाइनेशन को शॉर्ट में हम लोग डिक्लाइनेशन लिखे हैं। तो यहाँ से देखिए डिक्लाइनेशन प्लस माइनस फार्मूला में है, बट यहाँ पर फॉर क्वेश्चन में ईस्ट दिया हुआ है इसलिए हम यहाँ पर प्लस साइन यूज कर रहे हैं। उसके बाद ये declination east. So magnetic bearing आपको आप पता था 210 डिग्री 15 मिनट, तो ये 210 डिग्री 15 मिनट। Declination ईस्ट जो था वो 10 डिग्री 15 मिनट, तो ये 10 डिग्री 15 मिनट ऐड कर लीजिएगा तो ये आ जाएगा 220 डिग्री 30 मिनट। तो ट्राई ये किया जाता है कि अगर आपका क्वेश्चन में क्वाड्रेंटल बेरिंग है तो आंसर भी आप किसमें लिखिए, क्वाड्रेंटल बेरिंग। बट यहाँ पर जो वैल्यू आया है वो आया है होल सर्कल में, तो हम इसको क्या कर लेते हैं, कन्वर्ट कर लेते हैं किसमें, क्वाड्रेंटल बेरिंग में। तो अगेन यहाँ से हम पहले आ, देख लेते हैं, यहाँ से आपका जब आप इसको होल सर्कल बेरिंग में लिखना चाहें तो 220 डिग्री किस क्वाड्रेंट में आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा, यानी कि जीरो, नाइन्टी, वन एटी और टू सेवेंटी, अगेन थ्री सिक्सटी। तो ये आ रहा है आपका इसमें, इस क्वाड्रेंट में कहीं यहाँ पर 220 डिग्री 30 मिनट। आपका होल सर्कल बेरिंग तो हो गया। अब इसको क्वाड्रेंटल में कन्वर्ट करना है। क्वाड्रेंटल में हम लोग जानते हैं कि whichever is nearer to the line, तो यहाँ से देखिए साउथ से ये नज़दीक पड़ रहा है और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, मतलब ये एंगल जो होगा वही क्वाड्रेंटल बेरिंग होगा। तो ये टोटल आपका जो है ये होल सर्कल बेरिंग हो गया, ये टोटल जो है होल सर्कल बेरिंग है, है ना, और ये आपको निकालना है, और इतना पार्ट आप जान रहे हैं ये कितना होगा, 180 होगा। तो आप होल सर्कल बेरिंग में अच्छे से समझिएगा, आप होल सर्कल बेरिंग में इस लाइन से अगर ये पार्ट सब्सट्रैक्ट कर दे तो ये निकल जाएगा आपका, है ना। तो यहाँ पर क्या कर लेंगे हम लोग, 180 डिग्री माइनस कर लेंगे। तो यहाँ से 220 डिग्री 15 मिनट माइनस ऑफ 180 करते हैं तो आपका आ जाता है 40 डिग्री 30 मिनट, है ना। तो इस तरीके से ये हमारा आंसर हो जाएगा required true bearing in quadrantal bearing south thirty degree forty degree thirty minute west. तो एक्चुअली साउथ क्यों, साउथ वेस्ट क्यों, तो ये आप देख सकते हैं ये कहाँ लाई कर रहा था, साउथ वेस्ट में। तो इस तरीके से आप चाहें तो न्यूमेरिकल को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे हम लोग एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं और ये लास्ट न्यूमेरिकल होगा magnetic Declination से जो हम लोग सॉल्व करेंगे। आगे आपको और भी अगर कोई प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट कर सकते हैं। सो, एक क्वेश्चन है हमारे पास, on an old map a line was drawn to magnetic bearing of 320 degree 30 minute when the declination was 3 degree 30 minute west. तो कह रहा है किसी ओल्ड मैप में, यानी कि पुराने मैप में किसी एक लाइन को देखा गया है जिसका मैग्नेटिक बेरिंग था, था पहले 320 डिग्री 30 मिनट, है ना। और उस समय जब वो मैप बनाया गया होगा पहले के टाइम में, तो उस समय डिक्लाइनेशन जो था वो था तीन degree thirty minute west. Find the present bearing of that line if the declination is 4 degree 15 minute east. तो उसी मैप का मतलब, तो वो मैप कहीं किसी जगह का होगा, तो जगह तो वैसे ही रही होगी ना, तो उस जगह का बोल रहा है कि अभी के टाइम में मैग्नेटिक बेरिंग निकालने के लिए प्रेजेंट बेरिंग, बेरिंग को हम लोग क्या मैग्नेटिक बेरिंग बोलिए या बेरिंग बोला जाता है, जैसा कि हम लोग जानते हैं। तो मैग्नेटिक बेरिंग पूछ रहा है अभी के टाइम में, जब अभी डिक्लाइनेशन कितना हो गया, 4 डिग्री 15 मिनट ईस्ट। तो हम लोग जानते हैं डिक्लाइनेशन क्या होता है, समय के साथ चेंज होता रहता है। हम लोग आगे के लेक्चर में पढ़ेंगे वेरिएशन ऑफ magnetic Declination, तो उसमें आप लोग को और क्लियर होगा। वैसे हम लोग समझ सकते हैं कि डिक्लाइनेशन क्या है।
जो मैग्नेटिक मेरिडियन का ट्रू मेरिडियन का अकॉर्डिंग टिल्ट हो जाना ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में, that is the magnetic declination. तो magnetic Declination बोल रहा था कि पहले के टाइम में किसी मैप पे क्या शो किया गया था, थ्री डिग्री थर्टी मिनट वेस्ट था, जो अभी उसी जगह का अभी के टाइम में वहाँ पर डिक्लाइनेशन चार डिग्री फिफ्टीन मिनट ईस्ट है। और पहले का आपको मैग्नेटिक बेयरिंग दे दिया है और अभी का आपको मैग्नेटिक बेयरिंग पूछ रहा है। तो एक सिंपल सी बात है कि इसमें जो एक ही कॉन्सेप्ट है और ये कॉन्सेप्ट ये है कि मैग्नेटिक बेयरिंग भले ही चेंज हो जाए बट ट्रू बेयरिंग कभी चेंज नहीं होगा। अगर किसी एक ही लाइन की बात की जा रही है, वो आज से दस साल पहले हो या दस साल बाद हो, उस लाइन का ट्रू बेयरिंग सेम होगा। यानी ये जिस लाइन की बात कर रहा है, जिस लाइन, लाइन का बात कर रहा है, उसका ट्रू बेयरिंग क्या रहा होगा, सेम रहेगा ओल्ड मैप के लिए भी और प्रेजेंट केस के लिए भी। तो हमको क्या करना है, पहले हमको ट्रू बेयरिंग निकाल लेना है उस लाइन का। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, true bearing equals to magnetic bearing minus declination west. तो यहाँ पे प्लस माइनस होता है, बट पुराने वाले मैप में यहाँ पे डिक्लाइनेशन जो है वो आपको क्या दिया है, वेस्ट दिया है, तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं, डिक्लाइनेशन वेस्ट यानी कि माइनस यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से ट्रू बेयरिंग अगर निकालना चाहें तो देखिए मैग्नेटिक बेयरिंग दिया होता है three twenty degree thirty minute, तो यहाँ से हो गया three twenty degree thirty minute, और डिक्लाइनेशन दिया होता है तीन डिग्री थर्टी मिनट वेस्ट, तो यहाँ से तीन डिग्री थर्टी मिनट वेस्ट, जब हम उसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो तीन सौ सत्रह डिग्री यानी थ्री सेवेंटीन डिग्री आ जाता है। The true bearing of the line is constant, so present true bearing of the line is also three seventy degree. जैसा कि हम लोग बोले कि ट्रू बेयरिंग किससे हम लोग निकालते हैं, ट्रू मेरिडियन से, और वो ट्रू मेरिडियन किसका होता है, ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल से ज्योग्राफिकल साउथ पोल जो लाइन जाती है उस लाइन का होता है, तो वो कभी भी क्या होगा, चेंज होगा नहीं। तो जो ट्रू बेयरिंग पहले था और अब है, दोनों क्या होगा, सेम होगा। तो अब पहले का आ गया थ्री सेवेंटी डिग्री और अभी भी ये कितना होगा, थ्री सेवेंटी डिग्री। नाउ सेकेंड में आपका true bearing is equals to magnetic bearing plus declination east होगा, क्योंकि यहाँ पे डिक्लाइनेशन ईस्ट है, तो true bearing equals to magnetic bearing plus का सिंबल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे डिक्लाइनेशन ईस्ट है तो यहाँ पे प्लस हो गया। हमको निकालना क्या है, मैग्नेटिक बेयरिंग निकालना है, तो हम ट्रू मैग्नेटिक बेयरिंग को इधर ही रखते हैं, डिक्लाइनेशन को इधर भेज देते हैं, तो ये हो जाएगा magnetic bearing equals to true bearing minus declination east. तो यहाँ से ट्रू बेयरिंग था तीन सौ सत्रह डिग्री और डिक्लाइनेशन दिया हुआ था चार डिग्री पंद्रह मिनट, तो ये आ जाता है आपका तीन सौ बारह डिग्री पैंतालीस मिनट। तो होपफुली आप लोग को ये समझ में आया होगा, और अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Okay, thank you.